कल महाकाल इश्वर मंदिर की समीग जो एक प्राकृतिक आपदा से दुरघटना हो गई जिससे जिन लोगों की मृत्यू हुई है उसके लिए भगवान महाकाल के पुजारी पुरोहिक परिवार ने भगवान महाकाल को जल अरपन करके ओंग शान्ती का पाथ किया जिसमें महाकाल इश्वर मंदिर के प्रशासक गनेश धाकर उपस्थित रहे पूजन अभिशेक के बाद पंदिक कुजारी ने बताया है कि हमने बाबा महाकाल से यह कामना की है कि उज्जैन शहर के साथ साथ प्रदेश ही नहीं पूरा देश सुक सम्रिध रहे तरह की घटना दोबारा ना हुई यह बाबा महाकाल से हमने प्रार्थना की ता यह से आहे दो गरत पाहाए जो आहे नहीं पाहाए नहीं कि यह भी कि आला पैओ देश प्रेंगहाए से इंग भी कि ऊस्टे मुझेशक भी डेखिन ayam कि बूता देखाल दिया कि शाहाए तरह के आखे दोड़ा आंग रहे इंग शाहाऌम को अधर करना दाना विस्ट्यूर्व मुख्षे यहादा कि कल महाकालेस्वर मंदी के समीप जो एक प्राकसिक आपता से दुर घटना हो गई जिससे दो लोगों की मृत्त्य हुई है उसके लिए भगवान महाकाल के पुजारी पुरोहित परिवार ने भगवान महाकाल को जल अरपन करके उन सांतिगा पाठ किया जिसमें महाकालेस्वर मंदिर के परसासक गणेस धाकड़ जी उपसीत रहे वो भवान महाकाल से यही कामला करते हैं कि भवान जिनकी मृत्ति हुई है उनको भवान अपने सी चड़नों में स्थान दे जो घायल हुए है वो भवान महाकाल उनको सहस्त करें